चुके हैं The Earth News के साथ और मैं आपके साथ रोमी केरनी, और हम बात कर रहे हैं फेस्टिव सीजन की। कल हम आपको मार्केट लेकर गए थे और बताया था कि इस बार फेस्टिवल्स को लेकर क्या-क्या ट्रेंड में है, खासकर क्योंकि पहला त्योहार जो है Karwachauth आने वाला है और कुछ ही दिन बाकी हैं, और इस त्योहार को लेकर हमारी लेडीज खासकर जो हैं वो काफी ज्यादा एक्साइटेड रहती हैं। पूरा साल इंतजार रहता है इस त्योहार का और जब ये त्योहार आता है तो जमकर शॉपिंग की जाती है और शॉपिंग भी भाई किसी से कम नहीं होती और किसी से कम दिखना भी नहीं चाहती हैं। तो जिसके लिए आज हम एक और एपिसोड लेकर आए हैं जिसमें हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि भाई इस बार ट्रेंड में क्या है, क्योंकि Karwachauth का फेस्टिवल है तो ट्रेंडी दिखना तो भाई लाजमी है, चाहे ट्रेडिशनल पहनना हो, चाहे इंडो वेस्टर्न पहनना हो या चाहे वेस्टर्न पहनना हो, पर आपको जो है थोड़ा सा ट्रेंडी तो दिखना ही है, जिसके लिए आपको जो है अलग-अलग बुटीक्स का रुख करना पड़ेगा। और आज हम आपको जम्मू शहर की एक ऐसी ही बुटीक में लेकर आए हैं जहां पर हम आपको बताएंगे कि इस बार क्या-क्या ट्रेंड में है। सबसे पहले मैं चाहूंगी कि यहाँ पर नजर दौड़ाएं। जी हाँ, क्योंकि आ, किसी भी आउटफिट को पूरा करती है ज्वेलरी, और ये ज्वेलरी बड़ी ही यूनिक है, क्योंकि आपको ऐसी ज्वेलरी मिलना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि ये सारी ज्वेलरी अगर बात करें तो हैंडमेड है। आप ये कलेक्शन देखकर खुद ही कहेंगे कि वाओ, मेरी ड्रेस में चार चांद लगा दिए इस ज्वेलरी ने, क्योंकि ये देखिए कितनी खूबसूरत और कितनी प्यारी ज्वेलरी है, हैंडमेड ज्वेलरी है। और देखिए इसके डिजाइन्स जो हैं वो आपकी आंखों को ही नहीं, आपकी ड्रेस को भी भाई कहीं ना कहीं और ज्यादा खूबसूरत बनाएंगे। तो चलिए अब हम आपको जो है इस बुटीक की ओनर से मिलाते हैं, यानी कि Sandhya Gupta से मिलाते हैं, जो कि ओनर हैं Appearances की। उनसे मिलवाते हैं, उनसे बातचीत करेंगे और जानेंगे कि इस बार क्या है ट्रेंड में। मैम, सबसे पहले तो The Earth News पे आपका स्वागत है।
Thank you so much Romi, और अच्छा लग रहा है।
अच्छा लग रहा है ना? तो बिल्कुल, क्योंकि अच्छा तो लग रहा है, पर हमारी लेडीज को भी अच्छा लगना है और वो तैयारी भी कर रही हैं, बट इन द ट्रेंड क्या है वो जानना बड़ा जरूरी है, क्योंकि ट्रेंड के हिसाब से हम हर साल कुछ ना कुछ चेंज देखते ही रहते हैं। हर साल जो है देखते हैं कि कुछ कलर्स जो है काफी ज्यादा ट्रेंड में होते हैं, या अपने कपड़ों को स्टाइलिश बनाने के लिए कुछ नया ट्रेंड में आता है। तो इस बार क्या क्या ट्रेंड में दिख रहा है?
मुझे लगता है ट्रेंड वही है जो इंसान खुद पे पहनना चाहे और जो उसके ऊपर सूट करे, तो मुझे लगता है वही ट्रेंड होता है।
मतलब जो दिल करता है वो पहन लो,
जी, वो पहनना चाहिए। और खूबसूरती इंसान के अंदर होती है, बाहर हम कपड़ों से खूबसूरत बनाते हैं, मेकअप वाले मेकअप से खूबसूरत बनाते हैं, और ज्वेलरी जो है वो इंसान को और खूबसूरत बनाती है। तो वो कोशिश रहती है कुछ ऐसे आउटफिट तैयार किए जाए जिनसे लेडीज़ और खूबसूरत दिखे। मुझे हाँ, क्योंकि लॉकडाउन की वजह से आपको पता है कि सब लेडीज़ अंदर बैठी हुई थी, डर था, खौफ था बाहर निकलने का, तो Karwachauth में वो डर खत्म हो जाता है।
पूरा साल इंतजार भी तो रहता है ना।
वो सीज़न, फेस्टिवल सीज़न होता है जो Karwachauth अपनी पति के लिए रखी जाती है। चाहे स्त्री जो है, महिला पूरा दिन फाका करती है, पूजा पाठ करती है, दुआएं मांगती हैं, और कुछ ऐसे हस्बैंड होते हैं जो चिकन भी फाड़ रहे होते हैं, तो उन हस्बैंड से भी बोलना चाहूँगी प्लीज़ औरतों की कदर कीजिए, पूरा दिन वो देखो आपके लिए व्रत रखती है, सज रही है, कितनी खूबसूरत बन रही है, और एक दिन है जब आप दलेरी के साथ उनकी ये ख्वाहिशों को पूरा करें, और अगर आप नहीं कर रहे हो तो वो पेरेंट्स आ सकते हैं और उनकी ख्वाहिशों को हम पूरा करते हैं।
बिल्कुल, चलिए हम कलेक्शन देखेंगे क्योंकि मुझे लगता है व्यूवर्स भी वो कलेक्शन देखना चाहेंगे कि कैसी कैसी कलेक्शन है। ये ठीक है, ये आउटफिट तो ठीक है, मुझे पसंद आया, बट जो नेक पीस है वो यूनिक है, मतलब इस आउटफिट को कंप्लीट करता है। पहले आप इसके बारे में बताओ।
ये जो ज्वेलरी इस दफ़े हम इंट्रोड्यूस कर रहे हैं, ये ज्वेलरी डिज़ाइन बाय महक जैन जो बॉम्बे से आई है, और वो स्पेशली डिज़ाइन कर रही है लेडीज़ के लिए कि उनको लगता था कि डायमंड की जो ज्वेलरी है वो सब पहनते हैं, कोई गोल्ड भी सब पहनते हैं, तो सबको कुछ हटके चाहिए होता है।
गोल्ड भी सब पहनते हैं,
सो, ऐसा होता है कि जब हम कुछ नया बनाते हैं तो लोग अट्रैक्ट करते हैं कि इनके पास क्या क्या चीज़ें हैं। आओ मैं दिखाती हूँ कुछ ऐसी ज्वेलरी जो शायद किसी ने पहले नहीं देखी होगी। जैसे ये ये इयररिंग्स हैं, बहुत स्मार्ट से हैं देखो, और बहुत सुंदर लगते हैं, और ये सारे हैंडमेड ज्वेलरी है।
बिल्कुल जी।
यहाँ पे और भी बहुत सुंदर सी एक्सक्लूसिव ज्वेलरी है, ये देख सकते हो सी, और बहुत अफोर्डेबल प्राइसेस होते हैं, इतने ज़्यादा नहीं होते हैं।
क्या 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 प्राइसेस हैं इनके?
ये ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से लेके three thousand, thirty five hundred बस मैक्सिमम इतने ही होते हैं। ये देखो, पर इतनी सुंदर चीज़ें हैं। आप ज़रा, मैं कैमरामैन से बोलूँगी यहाँ पे फोकस करिएगा और ये ज्वेलरी दिखाइएगा, क्योंकि ये सिर्फ जम्मू में फर्स्ट ऐसा हमारा स्टोर है जिसमें ये ज्वेलरी जो है खुद बनाई गई है, खुद हैंडमेड है।
मतलब हैंडमेड है, प्योर हैंडमेड,
जैसे आप सूट्स पे जो काम करवाते थे दबका पर्ल का, वही आज हमने ये देखो ज्वेलरी में हमने डिज़ाइन किए हुए हैं। सो, अगर जो भी देख रहा होगा वो टेंशन नहीं ले, आए यहाँ पे देखें, उनके अकॉर्डिंग ज्वेलरी डिज़ाइन हो सकती है अकॉर्डिंग to
मतलब अकॉर्डिंग टू दी जो उसके पॉकेट को सूट करता है या उस हिसाब से
yes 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 yes. जैसे मैं थर्टी टू इयर्स हो गए काम करते हुए, तो मैं हमेशा से ऐसा करती थी, लोग मुझसे जो भी आउटफिट बनवाते थे और वो मैचिंग ज्वेलरी भी डिज़ाइन करते थे, तो ये मैं शुरू से करती आ रही हूँ। पर अभी जो है कुछ पीसेस हमने रेडी करा के रख दिए हैं, और बाकी आप एक लुक दिखा सकते हैं जो हमारी ड्रेसेस है।
लुक दिखा सकते हैं, बट uh, ये भी थोड़ा यूनिक है, ये आपके नाम का ही है, है ना?
जी बिल्कुल,
ये uh, आपके नाम का है और यूनिक पीस है, uh, मतलब ये भी आप ही डिजाइन करते हैं?
जी जी। ये मैंने करवाया था, कस्टमाइज़ करवाया था ये वाला डिज़ाइन। और जब भी कोई हमारे यहाँ पे सेलिब्रिटी आता, वो ये मेरे ये क्लच को पकड़ के ज़रूर रैंप शो पे रैंप बनाया है, जैसे आप देख रहे हो पीछे, तो रैंप पे ये मेरा क्लच पकड़ के मॉडलिंग ज़रूर करता है।
जी।
और पता नहीं, I am blessed कि लोग मुझसे बहुत प्यार करते हैं और जुड़ते हैं और मेरे आउटफिट पहन के मॉडलिंग करने लगते हैं। मैं, जैसा कि बहुत कम लोगों को पता है कि मैं फीमेल के लिए तो हमेशा से डिज़ाइनिंग करती थी, पर मेल के लिए भी मैंने शुरू से ही डिज़ाइनिंग की है। और इस टाइम बहुत बड़े बड़े मुंबई से, बॉलीवुड से सेलिब्रिटी आए थे, जिनके आउटफिट भी हमने डिज़ाइन किए और वो सोशल मीडिया पे बहुत हाई सॉरी हाईलाइट हो रहे हैं। और साथ ही साथ आप जैसे देख देख रहे हो
कलेक्शन, मुझे बताओ कलर्स कौन कौन से इस बार ट्रेंड में चल रहे हैं?
कलर इस टाइम थोड़ा सा ब्राइट कलर फैशन में आ गया, क्योंकि पिछले पाँच छः सालों से ना डेड कलर्स फैशन में थे, तो लोग पहन तो डेड कलर रहे थे, पर जब Karwachauth आती है तो उनको मन होता है कुछ ब्राइट कलर। जैसे हॉट रेड कलर इस टाइम नंबर वन पे आया हुआ है और हॉट कलर जो है मुझे लगता है कि दादी नानी के टाइम से चलता आ रहा है और इस टाइम अनियन से जी हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हाँ, वो कहते भी है ना कि मतलब ये दिन है तो थोड़े ब्राइट कलर्स पहनो, हाँ, घर के बुजुर्ग ये कहते भी है ना थोड़े से।
तो जो लोग बड़ा डेड कलर पहनते थे, Karwachauth एक ऐसा फेस्टिवल होता है जिसमें लोग ब्राइट कलर पे जाते हैं और हमेशा मैं देखती हूँ ब्राइट कलर सूट करते हैं। रेड आउटफिट पहनते हो तो रेड बिंदी बहुत सुंदर लगती है, साथ में रेड चूड़ियाँ। इस दफ़े की जो जनरेशन है, जो यंग जनरेशन है, जिनकी नई नई शादियाँ हुई हैं, उन्होंने रेड कलर और हॉट पिंक और पीच कलर, इन तीन कलर पे तो ज़ोरों शोरों से ऑर्डर दिया था मुझे और बड़ा मज़ा आ रहा है कलेक्शन बनाते हुए।
तो मैं दिखाना चाहूंगी एक बार ये कलेक्शन पर नजर दौड़ाइए कि किस किस कलर्स के जो चीजें हैं इस बार दिख रहा है।
और जी जी
और जैसे मैम ने कहा कि रेड, पिंक है या पीच है, जो भी हॉट कलर्स हैं वो इस बार ट्रेंड में नजर आ रहे हैं।
ये आप देख रहे हो जी, जैसे ये ये जो एक आउटफिट हमने किसी का ऑर्डर पे बनाया है, आप देख सकते हो कि एक साइड पे ये स्लीव्स आएंगी, एक साइड पे इसका ड्रेप है और नीचे से जो इसका आउटफिट है वो बहुत ही अमेजिंग है।
मतलब ये कंप्लीट है, आपको एक ऐसी वेस्टर्न लुक भी देगा और आपका जो बाकी फेस्टिवल का वो पूरा शौक है वो भी पूरा करेगा।
फिर ये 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 अभी आप जैसे ये देख रहे हो, आप इसमें देख सकते हो हॉट पिंक के साथ मिंट ग्रीन का कॉम्बिनेशन है। ये देख रहे हो एक फ्यूज़न सा तैयार किया हुआ है जिसमें जो वर्क है ये गोटापत्ती का यूज़ किया गया है और इसको एक फ्यूज़न ड्रेस हमने रेडी किया है। तो बहुत सुंदर कलर है, सब कॉम्प्लेक्शन पे सूट करता है। और एक चीज़ और बताना चाहूँगी आपको कि अफोर्डेबल प्राइजेस हैं। हमने अब प्राइजेस बहुत कम कर चुके हैं बिकॉज़ हमें पता है कि लॉकडाउन की वजह से बहुत जो बिज़नेस था वो बहुत ही डाउन चला गया था जी।
स्लैश पे चल रहे हैं।
तो ऐसे डरने की कोई बात नहीं है, बेहिचक होके आइए। जो खौफ था पेरेंट्स का वो आपके मन में ना जाने क्यों रहता है, मुझे भी नहीं मालूम। हालांकि हमारा कुछ ऐसा इरादा नहीं होता है। और पीछे हमने जो दस दिन से एक एग्ज़िबिशन करी थी वो एक नोबल कॉज के लिए एग्ज़िबिशन लगाई थी। जितना भी हम पैसा कमाया, हमारा वुमेन क्लब मेरी पहचान, जिसकी मैं फाउंडर भी हूँ, और मकसद है सोसाइटी के लिए काम करना, और वो जितना भी हमने पैसा कमाया वो सारा हमारा नोबल कॉज में यूज़ हो रहा है।
मेरा एक सवाल है, एक ड्रेस पे ना नजर पड़ रही है मेरी बार बार, जैसे ये ब्लैक कलर है, आ, ये एक ब्लैक कलर की ड्रेस है, ये ब्लैक कलर तो Karwachauth में लोग बोलते हैं कि अवॉइड कर दो, फिर भी आपकी कलेक्शन में है।
आप जी। ऑब्वियसली Karwachauth पे तो ब्लैक कलर कोई भी नहीं पहनता, पर फेस्टिवल सीज़न है तो ये दिवाली आगे आगे शादियों का सीज़न है, तो मैं दिखा रही थी कि ये जो गौरव गुप्ता पैटर्न, आजकल एक गौरव गुप्ता डिज़ाइनर है जिसकी कलेक्शन ने धूम मचाई है और वो लाखों रुपया खर्च करना पड़ता है। तो हमने सोचा कि सबके शौक होते हैं बड़े बड़े डिज़ाइनर की कलेक्शन पहनने को, लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो हम उन सबको बताना चाहेंगे आप गौरव गुप्ता का कोई भी डिज़ाइन हमसे बनवा सकते हैं। और ये आप देख रहे हो, ये आपका दिवाली आ रहा है, कॉकटेल पार्टीज आ रही है, कुछ भी, तो ब्लैक कलर हमने उसमें बनाया है।
मतलब आपने हर चीज को ध्यान में रखकर जो है कलेक्शन रेडी कर दी है।
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो जैसे मैं उनके लिए भी जाना चाहूंगी, जैसे मतलब होता ना कि अब तैयारी एंड टाइम पे जिनके पास मौका नहीं रहा कि तैयारी करने का, और अब मुझ, मुझे लगता है दो दिन रह गए हैं सिर्फ, तो दो दिनों में कैसे वो स्पीड अप जो तैयारी होती है, क्योंकि वो टिप्स रहते हैं ना हमेशा कि स्पीड अप तैयारी कैसे की जा सकती
हम्म जी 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 वो हमारे आउटफिट रेडी रहते हैं, हमने एडवांस में रेडी करके रखे होते हैं सारी कलेक्शन। अगर लास्ट मोमेंट पे भी आपको लगता है कि अरे अब हम क्या करें, तो आप अपेयरेंस आइए, आपको सब कुछ रेडी मिलेगा और सारे डिज़ाइन रेडी होंगे कि आपको ऐसा नहीं कि आपको बनाने की ज़रूरत पड़ेगी। और आप अपना अमाउंट बता, अपना एक बता सकते हैं अपना बजट, सो आपके बजट के अकॉर्डिंग हम काम करेंगे।
बजट।
काम करना बहुत ज़रूरी है अपेयरेंस के लिए, क्योंकि अपेयरेंस सब कुछ और दिशा बदल चुका है अपनी। और हमारा मकसद है कि हम अपने जो ऐसे लोग हैं जिनको हमारी ज़रूरत है, जो मुझे एक माँ का दर्जा दे चुके हैं, तो माँ चाहती है कि वो हर बच्चे को खुश रखे। सो काम करना उतना ही इम्पॉर्टेंट है। एक तो हम बिज़ी रहते हैं, नई कलेक्शन बता बनाते हैं, और मेरा पैशन है डिज़ाइनिंग जो बत्तीस साल से।
बिल्कुल, ये पैशन तो यहाँ दिख गया, बट इसके साथ साथ मेरा सवाल है कि और क्या चीजें इस बार आपकी तरफ से रेडी की गई हैं, कि चाहे अब एक होता है ना डिजाइनर आउटफिट पहन लिया, सब कुछ पहन लिया, ज्वेलरी पहन ली, जैसे हमने देखा ज्वेलरी भी है, और क्या ऐसा कुछ आपके पास मिलेगा जिसको लेकर जो है कस्टमर को ये लगे कि I am totally satisfied.
जी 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 इस दफ़े हमने साड़ीज़ पे बहुत फोकस किया है, सब्यसाची कलेक्शन तैयार की है। आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे साड़ीज़ है, सपोज़ ये साड़ीज़ है, देखो इसमें पीच कलर की साड़ी है, प्योर का सुच्ची का बॉर्डर है और पर्ल वर्क हल्का हल्का है। इसमें बड़े सारे स्टाइलिश ब्लाउजेस बनाए जा रहे हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग, बैकलेस, पैडेड, जैसे भी व्हाटएवर जो भी डिज़ाइन होगा तो बहुत सुंदर लग रही है। तो एक ट्रेंड आया है साड़ीज़ का, लोग साड़ी सिल्क साड़ीज़ अब पहन रहे हैं।
हाँ, सिल्क साड़ी वापस आ रही है।
जी जी, जैसे ये है देखो, बनारसी साड़ी है, इस पे पूरा कटदाने का वर्क है और जो भी जल्दी में जिसको चाहिए होगा फटाफट से उनके अकॉर्डिंग ब्लाउज स्टिच हो जाएगा, जैसा भी उनको चाहिए हो। और भी बहुत सारी कलेक्शन है, शरारे गरारे हैं, पैंट सूट है, जो जनरेशन है वो बहुत हैवी नहीं पहनती है, डेलिकेट शरारे बना के रखे हुए हैं, बहुत कुछ है। और एक मैं चाहूँगी कि एक इस लहंगे पे फोकस किया जाए।
तो भाई वो लहंगा भी दिखाया जाए, क्योंकि वो लहंगा मुझे लगता है जिसको मतलब ज़्यादा हैवी वेयर नहीं करना है, जिसको ज़्यादा ट्रेडिशनल वेयर नहीं करना है, उसके लिए I think this is the best option.
जी जी बिल्कुल बिल्कुल। Yes, ये हमारा पर्सनल डिज़ाइनिंग है जो हमने रेडी किया है और आप दिखा सकते हो, कॉपी करना मुश्किल है, इम्पॉसिबल है। जो हमारे वर्क होते हैं वो कहीं पॉसिबल नहीं होते हैं। सो, आप देख रहे हो एक रोज़ है इसके शोल्डर पे।